हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम class ninth NCERT maths के chapter 9 के exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर 16 डिस्कस करने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से solve KARENGE, ठीक है, इसके एक एक पॉइंट को इन डिटेल समझेंगे। चलिए फटाफट से इस video को स्टार्ट करते हैं और इस क्वेश्चन को अच्छे से solve करते हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है, इन फिगर 9.29 फिगर दिया है आपको, पहले ही बता दे रहा हूँ। Area of DRC equal area of DPC and area of D BDP equal area of ARC, so that both the quadrilaterals ABCD and DCPR are trapeziums. क्या कह रहा है आपसे कि DRC ये वाला, इस वाले ट्रायंगल का एरिया और DPC इस वाले ट्रायंगल का एरिया आपस में इक्वल है। तो ये प्रूव करिए कि DCPR ये पूरा एक ट्रेपीजियम है, तो ये तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा। फिर सेकंड में हमको कह रहा है यहाँ पर area of BDP equal area of ARC। क्या कह रहा है, एक area of BDP equal area of ARC। ये, ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल अब की बार ले रहा है, छोटा वाला नहीं। छोटा वाला लेता तो बहुत ही आसानी से जस्ट इन टू स्टेप्स और हमारा पूरा क्वेश्चन solve हो जाता। अब ये जब दे रहा है पूरा ट्रायंगल, तो अगर ये दोनों भाई इक्वल हैं आपस में, ये देखिए area of A R C, D, D R C और DPC दोनों आपस में इक्वल हैं, तो दोनों को अगर हम इस बड़े वाले ट्रायंगल से माइनस कर दें तो हमारा ये, ये दोनों एरिया इक्वल हो जाएगा और हमारा ABCD भी एक पैरेललोग्राम प्रूव हो जाएगा। तो करते हैं इसको भी solve. सबसे पहले ABCD ही solve KARENGE। यहाँ पर हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, area of DRC equal area of DPC, DPC यही तो है गिवन, हाँ DRC और DPC, ये एक सेकेंड, DPC ये आपको है गिवन, ठीक है, इस तरीके से आप लिख दीजिएगा गिवन। इसके बाद जब आपको ये गिवन है, प्रूफ क्या करना है, area of ADC equal area of B D B C D, ठीक है। तो सबसे पहले आप लिखेंगे ये चीज, area of BDP, area of B D D B D P, एक सेकेंड इसको सही कर दूं, नहीं तो ये P लग रहा है, B D P equal area of A R C, A R C, ये भी आपका गिवन है। सो बाय सब्ट्रैक्टिंग, यहाँ पर मैं 1 लिख रहा हूँ और 2 लिख रहा हूँ, ठीक है। ये आपका है 2 और ये आपका है 1। इसको आप कॉपी में अपने नोट्स में लिख लीजिएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, जैसे मैंने आपको पहले ही कहा था। बाय सब्ट्रैक्टिंग 1 फ्रॉम 2, क्या किया मैंने, पहले वाले को दूसरे वाले में से सब्ट्रैक्ट किया है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, दूसरे वाले को पहले वाले में से मत सब्ट्रैक्ट करने लगिएगा, ठीक है। तो लिखते हैं अब इसको, तो क्या होगा, area of B D P, area of B D P minus area of D R, B D P है तो इसमें हम ये वाला ट्रायंगल सब्ट्रैक्ट, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम एक ही ट्रायंगल लेंगे, चाहे आप डी पी सी ले लीजिए और चाहे आप डी आर सी ले लीजिए, कौन सा लें, चलिए डी आर सी ही ले लेते हैं। Area of D R C, D R C equal area of, यहाँ पर क्या है, A R C, A R C minus area of D R C. Reason आप यहाँ लिख दीजिएगा ज़रूर से, because area of D R C equal area of D P C, ठीक है, ये इतना आप लिख दीजिएगा। इसके बाद अब, अब हमको क्या मिलेगा, जब दोनों को हमने कर दिया सब्ट्रैक्ट, तो हमको एरिया ऑफ यहाँ पर मिल जाएगा B D C and A C D, B D C and A C D, B D C equal area of A D C, ये मिलेगा हमको इसको सब्ट्रैक्ट करने पर, ठीक है। Since both triangles, both triangles lie on same base and having equal area, equal area, so they will lie, they will lie between same parallels. Therefore, therefore AB parallel DC, ये है, आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, since a pair of, since a pair of parallel sides, parallel sides are present in, are present in quadrilateral ABCD, therefore quadrilateral ABCD is a trapezium. समझ में आया इसको? एक साइड पैरेलल मिल गई तो उसको हमने पैरेललोग्राम प्रूव कर दिया। जैसे फिफ्टींथ वाला, फिफ्टीन नंबर वाला क्वेश्चन था ना, सेम उसी तरीके से है, बस उसमें हमने मेरे ख्याल से प्लस किया था, इसमें हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। ठीक है, सेकंड वाला तो सेम उसी तरीके से है। यहाँ पर आपको ये दोनों डीआरसी और डीपीसी दोनों एरिया इक्वल मिल रहा है तो ये लाई करेगा। ठीक है, area of DRC equal area of DPC, since both triangles lie on same base, same base क्या है DC, and having equal area, therefore या फिर so they lie, so they lie, they will lie between same parallels, same parallels, therefore DC parallel क्या मिल जाएगा आपको, DC parallel RP, DC parallel parallel RP. Therefore quadrilateral ABCD, अच्छा नहीं, DCPR is a trapezium, क्योंकि हमारा ये पैरेलल साइड मिल गया एक, तो ये हमारा पैरेललोग्राम प्रूव हो गया। ठीक है, और हमको यही प्रूव भी करना था। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, DCPR और ABCD को हमको ट्रपीजियम प्रूव करना था, तो हमने दोनों को ही ट्रपीजियम प्रूव कर दिया। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और नए video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप बने रहें हमारे साथ।